अस्सलाम वालेकुम Students, कैसे आप लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। I am Syeda Kamila Nadeem, I am your biology teacher for class ninth. Students, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Cell wall. Students, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं सेलुलर स्ट्रक्चर्स एंड फंक्शंस को, जिसमें आज हम स्टडी करेंगे Cell wall को डिटेल में। हम Cell wall को स्टडी करने से पहले देख लेते हैं कि हमारे पास जो यूकैरियोटिक सेल होते हैं वो कैसा होता है। Students, अगर हम यूकैरियोटिक सेल की बात करें तो आप लोगों को मैंने पहले भी बताया हुआ है कि यूकैरियोटिक सेल ऐसा सेल होता है जिसके अंदर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस और मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होते हैं। हम ये देखते हैं कि अगर हम बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स की बात करें, जैसे कि प्लांट्स की बात करें, एनिमल्स की बात करें, तो ये यूकैरियोटिक सेल से ही बने होते हैं और हम ये कहते हैं कि ये यूकैरियोट्स हैं। इनमें फंगस भी आ जाती है। हम ये देखते हैं कि इन सब लिविंग ऑर्गेनिजम्स में जो सेल्स मौजूद होते हैं उनमें आपको प्रोमिनेंट न्यूक्लियस नज़र आएगा और ऐसी ऑर्गेनल्स नज़र आएंगी जो कि मेम्ब्रेन बाउंडेड होंगी। Students, हम ये देखते हैं कि अगर हम एक सेल की बात करें तो उसमें बहुत सारे सब सेलुलर स्ट्रक्चर्स होते हैं, यानी कि ऐसे स्ट्रक्चर्स जो कि एक सेल को मिलकर बनाते हैं, और हम इन सब सेलुलर स्ट्रक्चर्स को कहते हैं ऑर्गेनल्स। ये सब के सब सब सेलुलर स्ट्रक्चर्स हम आगे जाके डिटेल में स्टडी करेंगे, जैसे कि वैक्यूल्स हैं, राइबोसोम्स हैं, गोल्जी अपरेटस है, माइटोकॉन्ड्रियन है, न्यूक्लियस है, ये सब और इसके अलावा और भी बहुत सारे ऑर्गेनल्स को हम डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन आज जो हम स्ट्रक्चर पढ़ने जा रहे हैं वो कोई सब सेलुलर स्ट्रक्चर नहीं है, बल्कि सेल का ऐसे स्ट्रक्चर है जिसके बगैर सेल कभी भी वजूद में नहीं आ सकता। यानी हम ऐसे स्ट्रक्चर्स के बारे में अब पढ़ने जा रहे हैं जो कि ऑर्गेनल्स नहीं हैं, लेकिन सेल के स्ट्रक्चर में बहुत ज़्यादा की रोल या इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अगर ये स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट ना हो तो सेल कभी भी एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता। जैसे कि हम ये देखते हैं कि ये जो इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर्स जिनकी मैं बात कर रही हूँ इनमें कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स आ जाते हैं, तो हम ये देखते हैं कि इनमें Cell wall, cell membrane, साइटोप्लाज्म और साइटोस्केलेटन शामिल है। आपको इधर से एक शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है जो कि है कि what structures are not organelles but are important for cell structure. यानी इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे स्ट्रक्चर्स आप बताएं वो कौन से स्ट्रक्चर्स हैं जो कि ऑर्गेनल्स नहीं हैं, यानी कि सब सेलुलर स्ट्रक्चर्स नहीं हैं, मगर ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है सेल के स्ट्रक्चर के लिए। तो आपने करना क्या है कि आपने यहाँ पर जो है वो फोर नेम्स लिख देने हैं, जैसे कि Cell wall है, सेल मेम्ब्रेन है, साइटोप्लाज्म है और साइटोस्केलेटन है। Student, Cell wall की अगर हम बात करें, सेल मेम्ब्रेन की बात करें, साइटोप्लाज्म की बात करें या साइटोस्केलेटन की बात करें, तो ये ऑर्गेनल्स नहीं हैं या ये सब सेलुलर स्ट्रक्चर्स नहीं हैं, मगर इन स्ट्रक्चर्स के बगैर सेल की एग्जिस्टेंस भी पॉसिबल नहीं है। तो इनमें से ही आज हम एक स्ट्रक्चर स्टडी करेंगे डिटेल में, जो कि है Cell wall. Students, हम ये देखते हैं कि Cell wall क्या है। Students, अगर हम Cell wall को डिफाइन करना चाहें तो हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? Cell wall is non living and strong component of cell, यानी एक ऐसा कंपोनेंट जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग भी है और नॉन लिविंग भी है। मतलब ये कि ये कोई लिविंग मैटर नहीं है बल्कि ये नॉन लिविंग मैटर है। ये एक ऐसे स्ट्रक्चर है जो कि नॉन लिविंग मैटर से बना हुआ है। हम ये देखते हैं कि अगर हम Cell wall की बात करें तो Cell wall कहाँ प्रेजेंट होती है। Cell wall ऐसी आउटर मेम्ब्रेन है जो कि सेल मेम्ब्रेन से भी आउटसाइड प्रेजेंट होती है, या फिर हम यूँ कह सकते हैं कि ऐसी कवरिंग या ऐसी मेम्ब्रेन जो कि सेल मेम्ब्रेन के बाहर प्रेजेंट होती है। अगर हम बात करें एक एनिमल सेल की, तो Students आप लोगों को याद होगा कि अगर हम एक एनिमल सेल को देखते हैं तो हमें एक आउटरमोस्ट कवरिंग नज़र आती है जो कि इनर मैटर को प्रोटेक्ट करती है और हम उसे नाम देते हैं सेल मेम्ब्रेन का। लेकिन अगर यही हम बात करें एक प्लांट सेल की तो आपको बिल्कुल एक डिफरेंट स्ट्रक्चर नज़र आता है जिसमें कि outermost membrane cell membrane नहीं होती, बल्कि प्लांट सेल में आउटरमोस्ट मेम्ब्रेन होती है Cell wall. इसका मतलब ये हुआ कि एनिमल सेल और प्लांट सेल में बेसिक डिफरेंस ये भी है कि एनिमल सेल की आउटरमोस्ट मेम्ब्रेन सेल मेम्ब्रेन है, मगर प्लांट सेल में आउटरमोस्ट मेम्ब्रेन सेल मेम्ब्रेन नहीं है बल्कि Cell wall है और सेल मेम्ब्रेन Cell wall के अंदर प्रेजेंट होती है। यानी प्लांट सेल में पहली लेयर या सबसे बाहर जो लेयर है वो Cell wall है और इसके अंदर की तरफ जो प्रेजेंट है लेयर वो है सेल मेम्ब्रेन। Students, हम ये देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनमें के Cell wall प्रेजेंट होती है और वो कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जिनमें के Cell wall नहीं पाई जाती। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Cell wall की अकरेंस की।
Students, अगर हम ये देखें कि Cell wall किन किन ऑर्गेनिजम्स में प्रेजेंट होती है, तो हम देखते हैं कि जैसे हमने बात की प्लांट सेल्स की, तो प्लांट सेल्स की आउटरमोस्ट जो कवरिंग है वो भी Cell wall ही है। इसी तरह अगर हम एक फंगस की बात करें तो फंगस में भी आउटरमोस्ट कवरिंग Cell wall ही है। इसी तरह अगर हम बैक्टीरिया की बात करें तो बैक्टीरिया में भी आउटरमोस्ट कवरिंग Cell wall है। लेकिन अगर हम एक एनिमल सेल की बात करें या एनिमल लाइक प्रोटिस्ट की बात करें तो इनमें Cell wall नहीं पाई जाती। इनमें जो आउटरमोस्ट कवरिंग है, जैसे मैंने आपको बताया कि इनमें आउटरमोस्ट कवरिंग होती है cell membrane. Students, cell wall का आखिर रोल क्या है, Cell wall की क्या इंपॉर्टेंस है किसी भी सेल में, ये भी हम पढ़ते हैं कि Cell wall का फंक्शन या इसका रोल क्या है। तो हम देखते हैं कि अगर किसी भी सेल की शेप की बात की जाए तो वो भी डिपेंड करती है इसकी Cell wall पे। जिस शेप की Cell wall होगी उसी शेप का वो सेल भी होगा। अगर हम देखें कि किसी भी प्लांट सेल की शेप राउंड है तो इसकी Cell wall भी राउंड ही होगी। इसका मतलब ये हुआ कि इसकी Cell wall राउंड थी तो ही इसकी शेप भी राउंड ही है। इसी तरह अगर प्लांट की Cell wall की शेप रेक्टेंगुलर होगी तो इस प्लांट सेल की शेप भी रेक्टेंगुलर ही होगी। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी सेल की शेप डिपेंड करती है इसकी Cell wall की शेप पर। इसी तरह अगर हम देखें कि इसका सेकंड फंक्शन क्या है, यानी Cell wall और क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, तो ये किसी भी सेल को प्रोवाइड करती है स्ट्रेंथ। यानी इसका मतलब ये हुआ कि हम अगर एक प्लांट सेल की बात करें तो, तो प्लांट सेल्स वाटर प्रेशर क्यों बर्दाश्त कर सकता है, तो वो बर्दाश्त कर सकता है अपनी स्ट्रॉन्ग Cell wall की वजह से। हम देखते हैं कि वाटर मॉलिक्यूल्स बाहर की तरफ एक आउटर प्रेशर एग्जर्ट करते हैं on the cell wall of plant cell. इस प्रेशर को हम कहते हैं टर्गर प्रेशर। अगर वाटर मॉलिक्यूल्स की कंसंट्रेशन प्लांट सेल में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो चांसेस होते हैं प्लांट सेल के बर्स्ट करने के। लेकिन ये प्लांट सेल बर्स्ट क्यों नहीं करता, यानी क्यों नहीं फटता या क्यों नहीं रप्चर होता, क्योंकि प्लांट सेल में मौजूद होती है एक स्ट्रॉन्ग Cell wall. लेकिन अगर हम बात करें एक एनिमल सेल की, तो क्योंकि एनिमल सेल की आउटरमोस्ट कवरिंग सेल मेम्ब्रेन है और सेल मेम्ब्रेन Cell wall के निस्बत कम स्ट्रॉन्ग होती है, इसलिए ये इतना ज़्यादा वाटर प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकती।
इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम कंपेयर करें एक प्लांट सेल को और एक एनिमल सेल को, तो प्लांट सेल वाटर प्रेशर या टर्गर प्रेशर क्या कर सकता है, बर्दाश्त कर सकता है और ये बर्स्ट नहीं होता। लेकिन इसकी निस्बत अगर हम बात करें एक एनिमल सेल की, तो एनिमल सेल ज़्यादा देर वाटर प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकता और ये बर्स्ट हो जाता है, यानी कि ये फट जाता है या फिर रप्चर हो जाता है। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को पता चल गया कि किसी भी प्लांट सेल में मौजूद जो Cell wall होती है या फिर किसी भी ऑर्गेनिज्म में मौजूद जो Cell wall होती है वो किस तरह इस ऑर्गेनिज्म के सेल्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है। इसके बाद अगर हम देखें कि Cell wall का और क्या फंक्शन है, तो इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है और वो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। यानी कि जितना भी इनर मैटर होता है सेल का, ये Cell wall इस सब inner matter of the cell को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है और किसी भी आउटर इंजरी या आउटर फिजिकल फैक्टर से बचा के रखती है आपके सेल को। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि एक एनिमल सेल की अगर हम बात करें तो एनिमल सेल की प्रोटेक्शन तो एक सेल मेम्ब्रेन प्रोवाइड कर रही है, लेकिन अगर हम बात करें एक बैक्टीरिया की, प्लांट सेल की या फिर फंगस की, तो इनके सेल्स की प्रोटेक्शन जो होती है वो दो लेयर्स करती है। यानी कि सेल मेम्ब्रेन तो इनमें मौजूद है, लेकिन साथ ही साथ हम देखते हैं कि सेल मेम्ब्रेन के बाहर भी एक लेयर मौजूद है जिसको हम कहते हैं Cell wall, और ये Cell wall प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है to the cells of the plants, fungi and bacteria. और इस तरह कोई भी बैक्टीरिया, कोई भी प्लांट या कोई भी फंगस बची रहती है किसी भी आउटर फिजिकल फैक्टर से या किसी भी इंजरी या किसी भी ऐसे हार्मफुल मटेरियल से जो कि नुकसान पहुंचा सकता है आपके सेल को, यानी कि प्लांट, फंगस और बैक्टीरिया के सेल को। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम एक और रोल देखें जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वो है सपोर्ट प्रोवाइड करना। Cell wall किसी भी सेल की आउटरमोस्ट कवरिंग है और ये प्रोवाइड करती है सपोर्ट भी टू द सेल. और इस तरह हम ये देखते हैं कि जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग Cell wall होगी उतनी ही सपोर्ट होगी उस ऑर्गेनिज्म की बॉडी को। जैसे अगर हम एक प्लांट की बात करें तो वो प्लांट जिनमें प्राइमरी वॉल के साथ सेकेंडरी वॉल भी प्रेजेंट होती है, तो ये प्रोवाइड करती है रिजिडिटी और support to the plant body. इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम ये बात करें कि प्लांट की Cell wall या ओवरऑल जितने भी ऑर्गेनिजम्स में Cell wall पाई जाती है तो ये ऑर्गेनिजम्स के लिए कितनी हेल्पफुल या कितनी इंपॉर्टेंट होती है, तो हमने ये पढ़ा कि प्लांट या फिर किसी भी ऑर्गेनिज्म में पाई जाने वाली Cell wall किसी भी ऑर्गेनिज्म के सेल को शेप प्रोवाइड करेगी, इसके अलावा उस सेल को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगी, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी और सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें एक सेल के स्ट्रक्चर की, तो हम ये देखते हैं कि सेल का अगर एक एनिमल सेल की हम बात करें तो उसमें आउटरमोस्ट जो लेयर होती है वो होती है सेल मेम्ब्रेन। लेकिन अगर हम एक प्लांट सेल की बात करें तो इसमें आउटरमोस्ट जो लेयर होती है वो होती है Cell wall. अब फर्दर Cell wall का क्या स्ट्रक्चर है, उसमें कितनी लेयर्स प्रेजेंट होती हैं, तो वो हम पढ़ने जा रहे हैं। तो हम देखते हैं कि जब हम Cell wall को एग्जामिन करते हैं तो हमें नज़र आती हैं उनमें दो लेयर्स, यानी कि एक होती है प्राइमरी वॉल और दूसरी होती है सेकेंडरी वॉल। अगर हम प्राइमरी वॉल की बात करें तो वो लेयर या वो कवरिंग जो कि Cell wall की आउटर कवरिंग है उसे हम कहते हैं प्राइमरी वॉल। और अगर हम प्राइमरी वॉल की कॉम्पोजिशन की बात करें, यानी कौन सा केमिकल सब्सटेंस इस प्राइमरी वॉल में प्रेजेंट होता है, तो वो होता है सेलुलोज। यानी हम ये देखते हैं कि प्राइमरी वॉल में मेजर कंपोनेंट जो प्रेजेंट होता है वो होता है सेलुलोज। और सेलुलोज क्या है, तो हमें पता है कि सेलुलोज एक पॉलीसैकेराइड है, यानी एक ऐसा कार्बोहाइड्रेट जो कि बहुत सारे छोटे मोनोसैकेराइड यूनिट से मिलकर बना हुआ है। सेलुलोज एक ऐसा कार्बोहाइड्रेट है जो कि मोस्ट अबेंडेंट है ऑन अर्थ, यानी इस ज़मीन पर जो सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला कार्बोहाइड्रेट है वो सेलुलोज ही है। इसी तरह प्राइमरी वॉल में भी सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला जो केमिकल सब्सटेंस है वो सेलुलोज है। इसीलिए हम ये कहते हैं कि प्राइमरी वॉल का जो मेजर कंपोनेंट है वो क्या है, सेलुलोज है। इसके बाद अगर हम बात करें सेकेंडरी वॉल की, तो वो लेयर या वो कवरिंग जो कि प्राइमरी वॉल के इनसाइड प्रेजेंट होती है उसे हम कहते हैं सेकेंडरी वॉल। और सेकेंडरी वॉल भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है, और वो स्ट्रॉन्ग क्यों होती है, क्योंकि इसका मेजर कंपोनेंट है लिग्निन, और लिग्निन ऐसा कंपोनेंट है जो कि सेकेंडरी वॉल को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। Students, हम देखते हैं कि वो प्लांट्स जो कि वुडी हैं इनमें सेकेंडरी वॉल भी पाई जाती है, और ये सेकेंडरी वॉल इन वुडी प्लांट्स को सपोर्ट और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है। Students, हम ये देखते हैं कि और भी बहुत सारे केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं प्लांट की Cell wall में, लेकिन हमने यहाँ बात की है मेजर कंपोनेंट्स की, तो मेजर कंपोनेंट्स की तरफ अगर हम देखें तो प्राइमरी वॉल में जैसे हमने स्टडी किया कि मेजर कंपोनेंट है सेलुलोज और सेकेंडरी वॉल का मेजर कंपोनेंट है लिग्निन। लेकिन इसके अलावा कौन-कौन से केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं किसी भी Cell wall में, तो हम देखते हैं कि सेलुलोज के अलावा हेमीसेलुलोजिस, पेक्टिन भी पाया जाता है Cell wall में। यानी केमिकल कॉम्पोजिशन अगर जनरली मैं आपको बताऊं कि किसी भी Cell wall की केमिकल कॉम्पोजिशन क्या है, तो उसमें बहुत सारे केमिकल्स पाए जाते हैं, जैसे कि सेलुलोज है, हेमीसेलुलोज है, लिग्निन है, पेक्टिन है, ये सब के सब केमिकल्स भी पाए जाते हैं प्लांट या फिर दूसरे ऑर्गेनिजम्स की Cell wall में।
Students, इसके अलावा हम देखते हैं कि क्या केमिकल कॉम्पोजिशन Cell wall की सब के सब ऑर्गेनिजम्स में सेम होती है या फिर डिफरेंट होती है। तो Students, हमें पता है कि Cell wall अगर प्लांट की हो तो उसकी केमिकल कॉम्पोजिशन डिफरेंट होगी। अगर यही हम केमिकल कॉम्पोजिशन देखें फंगस की Cell wall की तो उसकी बिल्कुल ही डिफरेंट होगी। और अगर हम एक बैक्टीरियल Cell wall की बात करें तो इसकी केमिकल कॉम्पोजिशन इन दोनों ऑर्गेनिजम्स यानी कि प्लांट और फंजाई से बिल्कुल ही डिफरेंट होगी। तो हम देखते हैं कि अगर हम प्लांट्स की जैसे हमने बात की तो इनमें मेजर कंपोनेंट जो पाया जाता है Cell wall में वो है सेलुलोज। लेकिन अगर हम फंगस की Cell wall की कॉम्पोजिशन की बात करें तो हमें पता है कि इसमें पाया जाता है काइटिन। और काइटिन क्या है? काइटिन भी एक पॉलीसेक्राइड है, यानी एक ऐसा कार्बोहाइड्रेट जो कि बहुत सारे मोनोसेक्राइड्स यूनिट से मिलकर बना हुआ है। हम ये देखते हैं कि अगर हम बैक्टीरिया की बात करें यानी बैक्टीरियल Cell wall की बात करें तो इसकी जो केमिकल कॉम्पोजिशन है वो प्लांट और फंजाई की निस्बत बिल्कुल ही डिफरेंट है, क्योंकि हम देखते हैं कि बैक्टीरियल Cell wall में जो केमिकल पाया जाता है उसे हम कहते हैं म्यूरिन या फिर पेप्टाइडोग्लाइकन। पेप्टाइडोग्लाइकन क्या है? पेप्टाइडोग्लाइकन एक ऐसा कंपोनेंट है जो कि फर्दर दो केमिकल कंपोनेंट से मिलकर बना हुआ है या फिर दो केमिकल कंपाउंड से मिलकर बना हुआ है। हम ये कहते हैं कि peptidoglycan is a complex of sugars and amino acids, क्योंकि हमें पता है कि peptido means amino acids and glycan means sugar, यानी कि एक ऐसा कॉम्प्लेक्स या फिर एक ऐसा कॉम्बिनेशन जो कि दो चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, यानी कि अमाइनो एसिड से और शुगर से, जिसे हम कहते हैं पेप्टाइडोग्लाइकन या फिर हम इसे कहते हैं म्यूरिन। इसके अलावा Students, अगर हम ये देखें कि प्लांट की Cell wall में या किसी भी Cell wall में और कौन सा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है तो इसमें पाए जाते हैं कुछ स्पेशल पोर्स, यानी कि कुछ स्पेशल सुराख। हम ये देखते हैं कि इन पोर्स को हम नाम देते हैं प्लाज्मोडेस्माटा का, और इन पोर्स का फंक्शन क्या होता है कि ये दो एडजेसेंट सेल्स यानी दो साथ मिले हुए सेल्स जो होते हैं, यानी साथ साथ जो सेल्स होते हैं इन्हें हम कहते हैं एडजेसेंट सेल्स, और ये एडजेसेंट सेल्स के साइटोप्लाज्म को आपस में कनेक्ट रखते हैं। यानी ये जो पोर्स हैं ये एडजेसेंट सेल्स में एक कनेक्शन रखते हैं इनके साइटोप्लाज्म में, और ये पोर्स हेल्प करते हैं in the transportation of different materials between two adjacent cells. तो Students, हम प्लाज्मोडेस्माटा को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? तो हम प्लाज्मोडेस्माटा को डिफाइन करते हैं, there are pores in the walls of two adjacent cells which keep the cytoplasm of these cells connected. These pores are known as plasmodesmata. यानी ऐसे पोर्स जो कि दो एडजेसेंट सेल्स के साइटोप्लाज्म को आपस में कनेक्ट रखते हैं, इन पोर्स को हम कहते हैं प्लाज्मोडेस्माटा।
और इन पोर्स का एक फंक्शन तो ये है कि ये साइटोप्लाज्म को आपस में कनेक्ट रखेंगे दो सेल्स के। साथ ही साथ हम ये देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे मटेरियल्स होते हैं जो कि एक सेल से अगर दूसरे सेल में जो है वो ट्रांसफ़र होने हैं तो वो भी इन पोर्स के थ्रू ही ट्रांसफ़र हो सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी दो सेल्स या दो से ज़्यादा सेल्स में जो कनेक्शन होता है या मटेरियल्स की जो ट्रांसपोर्टेशन होती है वो इन पोर्स के थ्रू भी हो सकती है। स्टूडेंट्स, अब मैं आप लोगों से ले लेती हूँ एक छोटा सा क्विज़, और ये क्विज़ आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वो क्यों? क्योंकि हम ये देखते हैं कि इन क्विज़ में जितने भी मैं आपसे शॉर्ट क्वेश्चंस पूछूंगी ये सब के सब कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्ज़ाम में रिपीट हो चुके हैं। तो आपने ज़रूर इन शॉर्ट क्वेश्चंस की, लॉन्ग क्वेश्चन की रिटन प्रैक्टिस कर लेनी है। हमारे पास जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है डिफाइन Cell wall। तो इसके अंदर आप लोग क्या लिखेंगे कि cell wall is non living and strong component of cell which covers the plant, bacterial and fungal cell. यानी एक ऐसी आउटरमोस्ट कवरिंग जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और नॉन लिविंग इन नेचर है, ये कवर करती है या कवरिंग प्रोवाइड करती है किसी भी प्लांट सेल को, फंगल सेल को या फिर बैक्टीरियल सेल को। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और जैसे मैंने आप लोगों को बताया भी था कि ये भी शॉर्ट क्वेश्चन में एग्जाम्स में पूछा जा चुका है कि which structures of the cells are not organelles but are important for the structure of cell. तो आपने इन स्ट्रक्चर्स के नेम्स लिखने हैं कि cell wall, cell membrane, cytoplasm and cytoskeleton are not organelles, but these structures are very very important for the building of a cell. इसके बाद स्टूडेंट्स जो हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है? वो है डिफाइन प्लाज्मोडेस्माटा। तो प्लाज्मोडेस्माटा जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि ऐसे पोर्स जो कि दो सेल्स यानी दो साथ साथ प्रेजेंट जो सेल्स होते हैं उनकी वॉल्स में प्रेजेंट होते हैं और इन दोनों सेल्स के साइटोप्लाज्म को कनेक्ट रखते हैं और डिफरेंट मटेरियल्स की ट्रांसपोर्टेशन में भी हेल्प करते हैं। ऐसे पोर्स को हम नाम देते हैं प्लाज्मोडेस्माटा का। इसके बाद स्टूडेंट्स आपके पास एक और शॉर्ट क्वेश्चन है जो कि है write down composition of bacterial cell wall. तो आप लोगों को पता है कि bacterial cell wall is composed of peptidoglycan. और यहाँ पर एक और शॉर्ट क्वेश्चन जो मैं आपसे पूछने जा रही हूँ वो है डिफाइन पेप्टाइडोग्लाइकन। ये एक छोटी सी लाइन है जो कि आपसे एग्जाम में पहले भी पूछी जा चुकी है, तो आपने इसको बिल्कुल भी मिस नहीं करना, बल्कि आपने इस लाइन को हाईलाइट कर लेना है। और पेप्टाइडोग्लाइकन क्या है? It is a complex of sugars and amino acids. इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है Cell wall से रिलेटेड वो है राइट डाउन फंक्शंस या रोल ऑफ Cell wall। तो हमें पता है कि cell wall provide shape, strength, protection and support to the cell.
इसके अलावा स्टूडेंट्स एक और जो क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, वो पूछा जा सकता है differentiate between primary wall and secondary wall. तो आप लोगों को पता है कि आप लोगों ने किस तरह डिफरेंस लिखना है। तो डिफरेंस आप लोगों ने कुछ ऐसे लिखना है कि आपने एक साइड पे हेडिंग बनानी है प्राइमरी वॉल की और दूसरी साइड पे हेडिंग बनानी है आपने सेकेंडरी वॉल की। सबसे पहले आप लोगों ने दरमियान में हेडिंग लिखनी है डेफिनेशन की, और डेफिनेशन के नीचे आपने प्राइमरी वॉल की डेफिनेशन जो लिखनी है वो क्या है कि आउटर मोस्ट जो लेयर होती है किसी भी Cell wall की उसे हम कहते हैं प्राइमरी वॉल। और सेकेंडरी वॉल को आप कैसे डिफाइन करेंगे? The layer which is present inside the primary wall is known as secondary wall. इसके बाद आप कॉम्पोजिशन की हेडिंग देंगे या केमिकल कॉम्पोजिशन की हेडिंग देंगे दरमियान में, और फिर एक साइड पे आप प्राइमरी वॉल की कॉम्पोजिशन लिखेंगे और दूसरी साइड पे आप लिखेंगे सेकेंडरी वॉल की कॉम्पोजिशन। प्राइमरी वॉल की कॉम्पोजिशन में आप लिखेंगे कि cellulose is the major component in primary wall, और सेकेंडरी वॉल की कॉम्पोजिशन में आप लिखेंगे कि lignin is the major component of secondary wall. इसके बाद स्टूडेंट्स जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है write down composition of fungal cell wall, यानी फंगस की Cell wall जो होती है वो किस चीज़ से या किस केमिकल कंपाउंड से बनी होती है। तो आप लोगों को पता है कि फंगस की Cell wall बनी होती है काइटिन से। स्टूडेंट्स आप लोगों को यहाँ से लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है, और लॉन्ग क्वेश्चन आप लोगों को कैसे आ सकता है? Write note on cell wall, या फिर आप लोगों से कुछ टेक्निकली भी ये सवाल हो सकता है, और वो कैसे हो सकता है कि write note on outermost covering of plant cell. तो आप लोगों को पता है कि आउटरमोस्ट कवरिंग जो प्लांट सेल की है वो कौन सी है? वो Cell wall है, सेल मेम्ब्रेन नहीं है, क्योंकि सेल मेम्ब्रेन Cell wall के अंदर या दूसरे नंबर पे जो प्रेजेंट कवरिंग होती है उसे हम कहते हैं सेल मेम्ब्रेन। तो आउटरमोस्ट कवरिंग जब भी आपसे प्लांट सेल की, फंगस की या फिर बैक्टीरिया की बात की जाएगी तो उसमें आउटरमोस्ट जो कवरिंग होगी वो होगी Cell wall. और आपने इसके ऊपर नोट कैसे लिखना है कि सबसे पहले आपने लिखनी है डेफिनेशन Cell wall की, इसके बाद आपने हेडिंग बनानी है अक्रेंस की, और फिर आप बताएंगे कि किन ऑर्गेनिजम्स में Cell wall प्रेजेंट होती है और किन ऑर्गेनिजम्स में ये एब्सेंट होती है। इसके बाद आप हेडिंग बनाएंगे स्ट्रक्चर की, और फिर आप बताएंगे कि प्राइमरी वॉल क्या होती है, सेकेंडरी वॉल क्या होती है और प्लाज्मोडेस्माटा क्या होते हैं। इसके बाद आप हेडिंग बनाएंगे केमिकल कॉम्पोजिशन की कि Cell wall की केमिकल कॉम्पोजिशन क्या है, और इसमें आप बारी-बारी जो है वो हर ऑर्गेनिज्म की Cell wall की केमिकल कॉम्पोजिशन बताएंगे, जैसे कि प्लांट के Cell wall की केमिकल कॉम्पोजिशन क्या होती है, फंगस के Cell wall की केमिकल कॉम्पोजिशन क्या होती है, और हम देखते हैं कि बैक्टीरिया के Cell wall की कॉम्पोजिशन क्या होती है। इसके बाद लास्ट पे आप हेडिंग बनाएंगे रोल और फंक्शन, यानी आपकी मर्जी है, आप रोल ऑफ Cell wall भी लिख सकते हैं और आप फंक्शन ऑफ Cell wall भी लिख सकते हैं। और आपको पता होना चाहिए कि cell wall shape, strength, protection या फिर क्या प्रोवाइड करती है, सपोर्ट प्रोवाइड करती है किसी भी सेल को। तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया इसी तरह आप लोगों ने अपने एग्जाम्स में क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है।
और आज की छोटी सी एक्टिविटी आप लोगों की क्या है कि आप लोगों ने ड्रॉ करना है एनिमल सेल और प्लांट सेल, और आपने लेबल करना है कि किस ऑर्गेनिज्म में आउटर मोस्ट कवरिंग कौन सी है, सेल मेम्ब्रेन किसकी आउटर मोस्ट कवरिंग है, Cell wall किस में पाई जाती है, और इसके साथ साथ आप लोगों ने Cell wall से रिलेटेड जितने भी शॉर्ट क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को बताए हैं इन सब की रिटन प्रैक्टिस भी करनी है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरी बात को ज़रूर फॉलो करेंगे क्योंकि इसमें आप ही का फ़ायदा है। जी स्टूडेंट्स, तो आज हमने स्टडी की Cell wall की। आपने देखा कि Cell wall की डेफिनेशन क्या है, फिर हमने आपको ये भी बताया कि Cell wall किस किस ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट है और किस में एब्सेंट है। साथ ही साथ हमने ये भी स्टडी किया कि Cell wall का स्ट्रक्चर क्या होता है, Cell wall की केमिकल कॉम्पोजिशन क्या होती है। Students, मैंने आप लोगों को जो एक्टिविटी दी है कि आपने एनिमल और प्लांट सेल ड्रॉ करना है और आपने हाईलाइट करना है कि किस सेल में Cell wall प्रेजेंट है और किस में प्रेजेंट नहीं है, और साथ ही साथ जो क्विज मैंने आपसे लिया उसकी रिटन प्रैक्टिस भी आपने करनी है। उम्मीद है आज के लेक्चर की आप लोगों को अच्छे से समझ आ गई होगी। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।